नमस्कार, जय हिंद साथियों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel general study preparation पे। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि जो संविधान है वो कितना ज़रूरी है? किसी देश का संविधान क्या मायने रखता है? एक देश का संविधान उतना मायने रखता है जितना कि एक देश अपने आप में मायने रखता है। देश की जो रूपरेखा है, देश के जो नियम कानून है, वो सभी किससे आधारित है? हमारे संविधान से आधारित है। तो संविधान की समझ हमें कहाँ से मिलती है? संविधान की समझ हमें उसकी प्रस्तावना से मिलती है। पहले देखिए, किसी भी चीज़ को अगर हमें समझना होता है तो उसकी एक बुक होती है। बुक को समझने के लिए हम उसका क्या है, कंटेंट पढ़ते हैं। ठीक है, सामने लिखा होता है ना, कंटेंट टेबल होता बना कि भाई फर्स्ट चैप्टर ये, सेकंड चैप्टर ये, थर्ड चैप्टर ये, फोर्थ ये, तो एक कंटेंट बना होता है। या पार्ट्स भी डिवाइड होते हैं, यूनिट में डिवाइड होता है बुक पूरी। फर्स्ट यूनिट में क्या है, सेकंड में क्या है, थर्ड में क्या है, फोर्थ में क्या है, फिफ्थ में क्या है, सिक्स्थ में क्या है। ठीक है, जैसे जितने भी यूनिट हो गए एक बुक के अंदर, उसको अलग-अलग भाग में अलग-अलग तरीके से बांटा जाता है ताकि उसकी अंडरस्टैंडिंग हमें अच्छे से हो सके। जब हम उस कंटेंट को पढ़ लेते हैं तो उसके बाद उस बुक्स के अंदर जाते हैं और उस बुक को थॉरली हम पढ़ते हैं तो और ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। बट हमें जो बुक का एक ओवरव्यू, ओवरलुक लेना होता है तो वो किससे लेते हैं? हम कंटेंट से लेते हैं। सिमिलरली हमारा जो संविधान है, संविधान की अगर हमने ओवरलुक लेना है, उसकी हमें इंटरिम अगर आप देखें तो उसकी एक छवि बनानी है अपने दिमाग में, तो हम किससे बनाते हैं? अपने प्रस्तावना से बनाते हैं, PREAMBLE से बनाते हैं। PREAMBLE बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत ही प्रिसाइज तरीके से हमारे संविधान को हमें हमारे सामने प्रस्तुत करता है। तो उसी तरह से आज मैं आपको यहाँ पे बहुत आसान शब्दों में बहुत आसानी से PREAMBLE के बारे में बताऊंगा। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। देखिए, शेयर करने में कुछ नहीं जाता यार, प्लीज़ कर दीजिएगा शेयर, फ्री ऑफ कॉस्ट है, हम भी आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ कर रहे हैं, तो शेयर करना भी बनता है थोड़ा सा। ठीक है, तो मैं बात कर रहा हूँ PREAMBLE की। PREAMBLE को सबसे पहले किस कॉन्स्टिट्यूशन ने इंसर्ट किया? PREAMBLE was inserted first by the American constitution. ठीक है जी, पहले क्या है कि जो सबसे पहले संविधान में PREAMBLE यानी कि प्रस्तावना को निहित किया गया, वो किसके द्वारा किया गया? अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा किया गया। और भारत का जो संविधान है वो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बनकर तैयार हो गया था, लेकिन इसको जो तैयार हुआ और साथ ही साथ अडॉप्ट भी कर दिया था, बट उसके बाद इसको सुचारू रूप से जो चलायमान की जो डेट है उसकी वो 26 जनवरी 1950 है। कब की है? 26 जनवरी 1950 से संविधान को पूर्ण रूप से लागू किया गया। उसके बाद इसमें एक बहुत बड़ी चीज़ आती है कि जो हमारी प्रस्तावना है क्या वो संविधान का भाग है या नहीं है। तो इसके दो चीज़ें हैं। पहला जो केस था, बरूबेरी केस था, उसमें यह कहा गया था कि जो संविधान है वो PREAMBLE को अपना पार्ट नहीं मानता, अपना भाग नहीं मानता, यानी कि जो प्रस्तावना है वो संविधान का भाग नहीं है, इसके कंपैरिजन में फिर दूसरा केस चला, वो किसका चला? केशवानंद भारती केस चला 1973 में और ये 1960 में। ये दोनों केसेस आपको याद रखने पड़ेंगे। 1960 में बेरुबारी केस था और 1973 का केशवानंद भारती केस था। ये पेपर में भी पूछ लिए जाते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो 1973 में जो प्रस्तावना है उसको संविधान का एक अभिन्न अंग मान लिया गया कि भाई जो प्रस्तावना है वो संविधान का ही भाग है। उसके साथ साथ हम इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, प्रस्तावना की ज़रूरत क्या है संविधान के अंदर? संविधान के अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए, उसकी एक समझ बनाने के लिए, एक बेसिक अगर आपने देखी है समझ बनानी है किसी चीज़ की, अगर एक बुक की समझ देखनी है आपने तो कैसे देखेंगे आप? उसके टेबल के कंटेंट से देखेंगे। तो उस टेबल के कंटेंट से आपको पूरा का पूरा पता चल रहा है कि इस बुक के अंदर क्या-क्या लिखा है और कौन से टॉपिक पे कौन सी चीज़ लिखी गई है, मेंशन की गई है। तो उसी तरह से संविधान को भी अंडरस्टैंड करने के लिए हमें उसके प्रस्तावना से पता चल जाता है कि इस संविधान की जो रूपरेखा है, इसकी जो कठोरता और लचीलापन है वो किस तरह का है। क्या ये बहुत कठोर का, कानून को बनाए हुए है या लचीलापन भी है इसमें, या कि थोड़ी एक आप कह सकते हैं कि एक leniency of the rules and regulation आप बोल सकते हैं सिंपली भाषा में। तो वो सारी चीज़ें भी इसमें हम देख सकते हैं। तो जो हमारा प्रस्तावना है वो हमें रिफ्लेक्ट करता है कॉन्स्टिट्यूशन की वैल्यूज़ से, यानी कि जो संविधान की जो वैल्यूज़ है, उसके जो नॉर्म्स है वो कैसे है, उसके बारे में भी हमें प्रस्तावना से पता चलता है, जो कि हम आगे वाले सोर्सेज में पढ़ेंगे। और वेरियस काइंड्स ऑफ सोर्सेज जो अडॉप्ट किए गए हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन में हमें किससे पता चलता है? PREAMBLE से पता चलता है। इसके बाद अगर हम देखें तो इसके ऑब्जेक्टिव क्या है कि ये जो स्टेट के, जो हमारा राज्य है, ठीक है, यानी कि जो हमारा भारत देश है, उसके बारे में पूरे के पूरे ऑब्जेक्टिव्स को हमारे सामने रख लेता है कि किस तरह का देश है, किस तरह की यहाँ पे कार्यप्रणाली है, या यहाँ की जो कानून व्यवस्था है, यहाँ के लोगों के रहन सहन या कल्चरली जो अडॉप्शंस है, या यहाँ के लोगों के जो बेसिक प्रिंसिपल्स है, उसके बारे में ये बड़ी आसानी से हमें क्लियर कट बता देता है। जैसे कि इसमें पहला पॉइंट लिखा गया है ऑब्जेक्टिव में कि लिबर्टी के बारे में बताता है, लिबर्टी के बाद इक्वालिटी की बताता है। लिबर्टी का मतलब है स्वतंत्रता, ठीक है, लिबरल होना और आसान कर देना चीज़ों को, ठीक है, लोगों को आसानी से जीने का अधिकार दे देना, ठीक है। मतलब इसमें किसी तरह का कोई ऐसा नहीं होगा, निरंकुशता नहीं होगी, लोग अपने हिसाब से जी सकते हैं, अपने हिसाब से काम कर सकते हैं, कार्य करने की आज़ादी होगी, बोलने की आज़ादी है, काम करने की आज़ादी है, रहने की आज़ादी है, हर तरह से लिबरल कर देना चीज़ों को। दूसरा इक्वालिटी यानी कि समानता की बात करना, किसी को ऊपर नीचे, ऊंच नीच, छोटा बड़ा, गरीब, अमीर की परिभाषा को ख़त्म करने जैसे कार्य करना, इक्वालिटी यानी कि समानता की तरफ जाना। दूसरा, भाईचारे की बात करना, फ्रेटर्निटी, जस्टिस यानी कि न्याय की बात करना, सभी को एक समान न्याय मिले, ठीक है। ये नहीं होगा कि भाई अमीरों के लिए कोई नया कानून होगा, गरीबों के लिए कोई दूसरा कानून होगा, या क्रिमिनल्स के लिए कुछ और है, सिविलियन के लिए कुछ और है, सभी के लिए एक, एक समान न्याय व्यवस्था बनाए रखना, ये भी महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव PREAMBLE के माध्यम से हमें पता चलता है कि हमारे संविधान में ये चीज़ें भी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारे पास जो पार्ट बचता है वो बचता है कि भाई इंडियन जो स्टेट है उसका नेचर कैसा है, वो बहुत अच्छी तरह से डिफाइन किया गया है हमारे PREAMBLE के द्वारा ही। उसमें सबसे पहले कहा गया कि भाई जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन होगा वो कैसा रहेगा, सॉवरेन रहेगा, सॉवरेन रहेगा, साथ ही साथ सोशलिस्ट रहेगा, सेकुलर रहेगा, डेमोक्रेटिक एंड रिपब्लिक, ये चीज़ों के ऊपर ये फोकस करता है हमारा PREAMBLE। ये PREAMBLE में हमें बताया गया कि हम कैसे होंगे, sovereign, socialist, secular, democratic and republic. लेकिन इसके बाद इसमें महत्वपूर्ण चीज़ें ये थी कि कुछ एक चीज़ें ऐसी थी जो इसमें हमें और ज़्यादा महत्वपूर्ण लगनी शुरू हुई कि हम इसमें उसको इंसर्ट करें। लेकिन क्या इंसर्ट करने के लिए हम इसमें ऐसे ही तो नहीं ऐड कर सकते, क्योंकि जो संविधान है, जो कॉन्स्टिट्यूशन है, उसका प्रोविज़न है कि आपको पार्लियामेंट में जाके अमेंडमेंट करना पड़ेगा, वहाँ पे संसद में वोटिंग होगी, ठीक है, उसमें फेवर में अनफेवर में वोट कास्टिंग होगी, तब जाके आप किसी कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर सकते हैं, बदल सकते हैं, संशोधित कर सकते हैं। तो ये जो शक्ति है, संशोधन की शक्ति है कॉन्स्टिट्यूशन में हमें कहाँ से मिलती है, आर्टिकल 368 से। ये ध्यान रखिएगा कौन से आर्टिकल से, 368 जो आर्टिकल है उसके माध्यम से इसके बारे में हमें बताया गया है। और सबसे पहले जो अमेंडमेंट किया गया PREAMBLE में वो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के माध्यम से किया गया और उन्नीस सौ तिहत्तर में इसको, सॉरी उन्नीस सौ पचहत्तर में ये एक्ट, अमेंडमेंट एक्ट किया गया था। तो इसमें तीन चीज़ें इंसर्ट की गई, जिसमें कि सोशलिस्ट था हमारा, सेकुलर था, इंटीग्रिटी था, तीन वर्ड्स ये इसमें इंसर्ट किए गए और इससे जो हमारे संविधान की जो गरिमा है और ज़्यादा मजबूत की गई। इसमें कहा गया कि जो हमारा संविधान रहेगा वो सोशलिस्ट नेचर रहेगा, ठीक है, सामाजिक नेचर रहेगा, साम्य, साम्यवाद भी की जो एक झलक है वो भी इसमें हमने देखने को मिलेगी। साथ ही साथ सेकुलर रहेगा, ये धर्मनिरपेक्ष रहेगा, धर्म, सभी धर्मों को एक समान यहाँ पे समानता दी जाएगी, क्योंकि हमारा जो देश है ये बहुल धर्मों का देश है। यहाँ पे सिख, जैन, हिंदू, मुस्लिम, ठीक है, ईसाई, पारसी, बहुत सारे धर्मों के लोग यहाँ पे रहते हैं, तो सभी को इक्वल प्रोटेक्शन देने के लिए इसमें सेकुलर शब्द जोड़ दिया गया है। यहाँ पे कि कोई राष्ट्रीय धर्म नहीं बनाया गया, इंटीग्रिटी की भी इसमें बात की गई। तो ये पूरा का पूरा PREAMBLE के बारे में था। होप्स हो कि आपको क्लियर हो गया होगा कंसेप्ट। अगर आपको किसी तरह का कोई डाउट आता है तो आप पूछिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।